Hello and welcome back to my YouTube channel दोस्तों, जितने भी टीचर बनने के लिए स्टूडेंट वेट कर रहे हैं, आप लोग को पता होगा कि आप लोगों के लिए फिर से वैकेंसी जो है वो फाइनली गवर्नमेंट जो है वो देने वाली है October में, उसका ऐलान फाइनली कर दिया गया है। चलिए Notification की बात कर लेते हैं, कौन-कौन से स्टूडेंट इसमें फॉर्म फिल करेंगे, किनको मौका नहीं मिलेगा। सीटेट वाले जो अभी फ़िलहाल में जो पास किए हैं या जिनका कम नंबर है, दो चार नंबर से फेल हुए हैं, पाँच दस नंबर से फेल हो गए हैं पेपर टू में, क्या वो इसमें फॉर्म फिल कर सकेंगे, उसके बारे में पूरी डिटेल में जानकारी मैं देने वाली हूँ। Notification OUT हो चुका है, ऐलान फाइनली हो चुका है। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे साफ-साफ बताया गया है, जो कि हमारे हिंदुस्तान के न्यूज़पेपर में आया है। आप लोग जितने स्टूडेंट हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही पल पल की खबर आपको मिलेगी मेरे चैनल के माध्यम से। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बिहार में फिर से शिक्षक बनने का मौका, बीपीएससी का नई टीचर भर्ती का ऐलान। जी हाँ, यानी कि ऐलान जो है वो फाइनली कर दिया गया है। अब कोई भी रुकावट नहीं आने वाली है आपके इस वैकेंसी में। और चलिए और डिटेल में जान लेते हैं कि ऐलान में आखिर क्या-क्या किया गया है। Notification फाइनली जो है आउट हो चुका है, अब इसको कोई भी नहीं रोक सकता है। देखिए यहाँ पे बताया गया है कि सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे बेरोजगारों के लिए बड़ी खबर है। बिहार में शिक्षकों के पदों पर वैकेंसी जो है वो फाइनली Notification जो है आउट हो चुका है। जो कि टीचर बनने के लिए जो Notification होता है कि जो ऐलान किया गया था कि हम जो है फिर से एक टीचर की वैकेंसी लाएंगे और उसमें सत्तर हज़ार से ज़्यादा टीचर की जो है हम वैकेंसी कराएंगे। जो कि आपको बता दें कि बैठक हुई थी कुछ दिन पहले, ठीक है, उसमें आ, जो लेटर था वो पास कर दिया गया है। यानी कि सत्तर हज़ार पदों पर जो उससे प्लस ही होगा, माइनस तो नहीं होगा, उसमें वैकेंसी जो है वो आने वाली है। उसमें जो है गवर्नमेंट ने अलाउ कर दिया है और फाइनली आउट हो चुका है Notification. उसमें क्या-क्या सारी चीज़ें डिटेल्स दी गई हैं। पहली पॉइंट ये सब सारा मैं पढ़ के बताऊंगी। पहली पॉइंट मैं सीटेट वाले स्टूडेंट के लिए बता दूं जो अभी एग्जाम दिए हैं। देखिए बहुत कम स्टूडेंट पास किए हैं, पूरा ऑल इंडिया में पेपर वन में दो ढाई ढाई लाख के समथिंग में स्टूडेंट पास किए हैं। पूरे ऑल इंडिया की बात कर ले तो बिहार में उनचालीस से चालीस हज़ार ही पास किए हैं। तो जो इस बार की वैकेंसी आने वाली है, जो अभी Notification OUT किया गया है, उसमें आपको पता है कि सिर्फ पेपर टू वाले ही इसमें बैठ सकेंगे, क्योंकि सिक्स टू एट की वैकेंसी वन टू फाइव की अभी तक घोषणा नहीं की गई है। ठीक है, तो सिक्स टू एट में आपको बता दें कि पाँच हज़ार स्टूडेंट ही पास किए हैं बिहार से पेपर टू में। ठीक है, लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका कि दो चार नंबर से वो फेल हो रहे हैं। आप सभी को मौका मिलेगा, आप लोग को अपना अपना आवाज़ उठाना है, बैठना बिल्कुल भी नहीं है। दो चार नंबर से जो फेल हुए हैं सभी को मौका मिलेगा और सभी इस वैकेंसी में फॉर्म फिल कर सकेंगे। जी हाँ, सबसे पहले चीज़ यहाँ देखिए कि साफ साफ बताया गया कि बिहार में जल्द ही शिक्षकों के पदों पर नई वैकेंसी निकाली गई है और बिहार लोक सेवा आयोग बीपीएससी के द्वारा जो है मंगलवार को बैठक हुई थी, उसमें फैसला जो है फाइनली ले लिया गया है। जी हाँ, बैठक में फैसला ले लिया गया है। तो इसकी जो फाइनल जो आप फॉर्म फिल करेंगे, यानी कि Notification तो आउट हो चुका है, वैकेंसी का भी पता चल गया है कि आने वाली है, लेकिन जब आप इसका फॉर्म फिल करेंगे वो October से करेंगे, ठीक है। October में जो है वो वैकेंसी का Notification फाइनली जारी कर दिया जाएगा और फॉर्म भी फिल आप उसी टाइम करेंगे। लेकिन वैकेंसी आ गई है, आप इसमें कोई दोहराए नहीं है, कोई शक नहीं है कि नहीं आएगी या फिर कुछ भी। जब बैठक में फैसला ले लिया गया है और पास मंजूरी भी दे दी गई है कि जी हाँ आप लोग Notification निकाल दीजिए, तो ये कंफर्म है, ठीक है। उसके बाद देखिए इससे पहले बारहवीं तक की कक्षा के लिए टीचर नियुक्ति की जाएगी, पहले जो है बारहवीं के लिए की जाएगी, ठीक है, यानी कि नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं, बारहवीं की पहले नियुक्ति होगी जो अभी चल रहा है वैकेंसी। और आपको बता दें कि आयोग के मुताबिक नवंबर महीने में परीक्षा आयोजित किया जाना प्रस्तावित है, यानी कि October में फॉर्म फिल करिएगा, नवंबर में आपकी परीक्षा भी हो जाएगी, नवंबर नहीं तो दिसंबर में तो पक्का हो जाएगी, ठीक है। उसमें कोई भी दोहराए नहीं, आप लोग पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। यह भर्ती करीब एक लाख पदों पर की जाएगी, जी हाँ करीब एक लाख पदों पर की जाएगी, यानी कि सत्तर हज़ार से ज़्यादा ही रहेगा, कम नहीं रहेगा, मिनिमम सत्तर हज़ार तो आएगी ही आएगी, ठीक है। उसमें से सिक्स से एट तक के स्टूडेंट के लिए जो होंगे वो तीस से पैंतीस हज़ार होंगे, ठीक है, वैकेंसी। और भी डिटेल यहाँ पे पढ़ लेते हैं कि बिहार लोक सेवा आयोग में मंगलवार को बीपीएससी एवं शिक्षा अधिकारियों की बैठक हुई। इस बैठक में बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद, शिक्षा विभाग के ऊपर मुख्य सचिव के पाठक, प्राथमिक और माध्यमिक के निदेश निदेशक शामिल हुए। इसमें कई अहम मुद्दों पर चर्चा की गई। बैठक में अधिकारियों ने सब अभी 1.70 लाख पदों के लिए चल रही शिक्षक नियुक्ति के रिजल्ट को लेकर के आगामी वैकेंसी पर सहमति प्रदान की गई है। यानी कि जो अभी आगामी यानी कि अभी चल रहा है एक लाख सत्तर हज़ार वैकेंसी, इस पर भी बातचीत हुई है। आयोग की ओर से October में एक से लेकर बारहवीं तक नई वैकेंसी निकाली जाएगी। इसकी न, परीक्षा नवंबर में प्रस्तावित होगी, ठीक है। यहाँ पर तो दिया गया है कि एक से लेकर के बारहवीं तक होगी। देखिए उम्मीद है गवर्नमेंट को करना चाहिए कि जो जो भी स्टूडेंट है पहली से लेकर पाँचवीं तक के, यानी कि डी बारे को भी मौका इसमें मिलना चाहिए, ठीक है। आ, लेकिन देखिए अभी फाइनल जब नोटिस आएगा तो आप लोग को पता चलेगा। इसके अलावा मौजूद मौजूदा बिहार शिक्षक बहाली के परीक्षा के रिजल्ट की मेधा सूची पर भी बात हुई है, यानी कि जो अभी चल रहा है एग्ज़ाम फाइनली जो हुआ है उसका रिजल्ट आने वाला है और रिजल्ट में मेधा सूची पर जो है वो बात की जा रही है, मेधा सूची जो है वो लागू किया जाएगा। एक समान अंक वाले अभ्यर्थियों की मेरिट का निर्धारण किस प्रकार किया जाएगा, यानी कि जिसका मान लीजिए किसी का साठ नंबर है, ठीक है, और दूसरे स्टूडेंट का भी पक्का एकदम साठ नंबर है, ठीक है, और मान लीजिए वो दोनों बॉयज़ हैं या दोनों गर्ल्स हैं, ठीक है, दोनों सेम कैटेगरी के हैं, तो आखिर इस पे कैसे मेधा बनेगा, किसका आगे रहेगा किसका पीछे रहेगा, उसके आधार पे यहाँ पे बोला जा रहा है। मिनिमम नंबर मान लीजिए।
कि किसी का पासिंग मार्क्स से मान लीजिए फोर्टी सेवन मान लेते हैं, फोर्टी सेवन है, ठीक है, दूसरे का भी फोर्टी सेवन है, मिनिमम पासिंग मार्क्स है ये। तो सीट के अनुसार इन स्टूडेंट को एक सीट मान लीजिए खाली है तो उस पर किसको दिया जाएगा, दोनों तो दोनों का नंबर सेम है, तो इसके लिए यहाँ पे चर्चा हो रही है कि किस आधार पे दिया जाएगा। फिर हो सकता है आपके टेंथ ट्वेल्थ या सीटेट के नंबर को देख करके आपको दिया जाएगा, ठीक है, ये भी हो सकता है। और उसके बाद यहाँ बताया गया है देखिए कि विभाग से निर्देश प्राप्त होने और कोर्ट में मार्गदर्शन के बाद भी ही बीएड के छात्रों का रिजल्ट जारी किया जाएगा। हालांकि उससे पहले माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा। यानी कि जो स्टूडेंट हैं जो कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक वाले हैं उनका पहले रिजल्ट जारी किया जाएगा, उसके बाद जो है वन से फाइव तक के लिए। और बीएड और डीएलएड में जो बातें चल रही हैं, यानी कि बीएड वाले को किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा, कोर्ट का फैसला भी आ जाएगा, उसके बाद आप लोग का जारी किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ बताया गया है कि बता दें कि बिहार में अभी 1.7 लाख पदों पर नियुक्ति की जा रही है। इसके लिए परीक्षा पहले महीने आयोजित की गई थी। बीपीएससी इसी महीने इस भर्ती का परिणाम जारी करेगी। इस महीने आप लोग का रिजल्ट जो है वो फाइनली आ जाएगा, ठीक है। तो सीटेट वाले स्टूडेंट जो फेल हैं, आप लोग घबराइए नहीं, आप लोग आवाज़ उठाइए, ट्विटर पे ट्रेंड चलाइए। दो चार नंबर जो अगर आप बीपीएससी में पास हैं और सीटेट में फेल हो रहे हैं तो आप लोग की भर्ती की जाएगी, आप लोग को उसमें घबराना नहीं है, आप लोग को आवाज़ उठाना है, ट्विटर पे ट्रेंड चलाइए कि सीटेट का नंबर दो चार नंबर घटाया जाए, ठीक है। ठीक है, बिहार में नियम लागू होते हैं, पहले भी नियम लागू हुआ है, अभी भी होगा। पूरे ऑल इंडिया में नब्बे प्लस में स्टूडेंट पास होते हैं, लेकिन बिहार में एटी टू में ही स्टूडेंट पास कर जाते हैं। तो बिहार में अपना एक रूल है, अपना एक नियम है सीटेट का, तो सीटेट का नियम फिर से लागू किया जा सकता है। तो इसके लिए आप लोग आवाज़ उठाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी ही पल पल की खबर मैं देती रहूँगी, ठीक है। चलिए आज इतना ही, thank you.